Hello friends, welcome to gharelu aushdhi. GHARELU AUSHDHI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपके सामने फिर नई वीडियो लेके आया हूँ। लाइफ में नेचुरल रहें, हेल्दी रहें, be natural, be healthy in your life. लोग जितना जीवन में हेल्दी रहते हैं वो लोग प्रकृति से बहुत जुड़े हुए रहते हैं, इसलिए प्रकृति से बहुत जुड़े हुए रहिए दोस्तों, इससे आपको फ़ायदे अवश्य मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं कि जो काली खांसियाँ होती हैं आमतौर पे वो जल्दी जाती नहीं आती हैं, तो उसका कैसे क्या समाधान है उसी के बारे में इस वीडियो में बताया जा रहा है। तो चलिए बताते हैं उसके जो भी समस्या है उसको कैसे ठीक किया जा सकता है। काली खांसी गले में जो समस्या हो जाती है उसको कैसे ठीक करें। आमतौर पे ये जब होती है तो कई प्रकार से लोगों को मुंह से किसी भी प्रकार का कोई बलगम या फिर cough नहीं निकलता, लेकिन ये सूखी खांसी होती है और काली खांसी, और इसमें अच्छे अच्छे लोगों का दिमाग हिला देता है। तो आइए इसके बारे में बताते हैं इसको क्या करना है आपको और कैसे दवा बनाना है और कैसे खाना है। दोस्तों, GHARELU AUSHDHI पे अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जो भी वीडियो मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ आपको आसानी से सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बताते हैं क्या-क्या महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट ज़रूरी है इसमें दवा बनाने के लिए। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ये है एलम। ये एलम इतना गुणकारी होता है, इसका उपयोग किस क्वांटिटी में चाहिए वो आपको पता होना चाहिए बस। उसके बाद तो आप इसका दवा सही तरीके से बना सकते हैं। दोस्तों, ये है फिटकरी, जिसको एलम बोलते हैं। इस फिटकरी का उपयोग कैसे करना है आपको, फिटकरी को मात्र एक रत्ती लेना है। ध्यान से ध्यान से सुनिए, एक रत्ती। रत्ती समझते होंगे जो लाल कलर का छोटा सा चने के बराबर सा होता है, उससे भी छोटा ही होता है। तो एक रत्ती लेना है और एक रत्ती लेना है और दो रत्ती के आसपास इसमें फिटकरी नहीं, दो रत्ती के आसपास चीनी लेना है आपको। ये स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, चीनी लेना है। अब दोनों को मिला के तवे पे एक मिनट के लिए, दोनों को दो, एक दो मिनट के लिए हल्के आंच पे सेक लें। जब सेक लें तो इसको आप दो टाइम ले सकते हैं। इसको कैसे लेना है, अगर आप ऐसे ही आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल करिए, लेकिन अगर आपको ऐसे इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, दिक्कतें आ रही हैं, तो आप इस पे पानी का सेवन कर सकते हैं। लेकिन आमतौर पे अगर वैसे करते हैं बिना जल के तो बहुत फ़ायदे करते हैं। तो इसको एक रत्ती फिटकरी लें और दो रत्ती चीनी, और दोनों को मिला के आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको दोनों को मिला के भून लेना है। जब भूनेंगे दोस्तों तो इसका कलर थोड़ा सा वैरी करेगा, और जब वैरी करेगा इसका कलर तो आपको क्या करना है, वहीं पे रोक देना है, उसके आगे नहीं जाना है। उससे आगे अच्छे से इसको मिला लेना है और आपकी एक दिन की जो खुराक है मेडिसिन की वो तैयार हो गई है। जब खुराक आपकी तैयार हो जाएगी तो वो आपको क्या करना है, थोड़े देर के बाद आपको उसको ले लेना है। जब आप उसको खा लेंगे तो ऐसे देखेंगे आप पंद्रह दिन या सात दिन, आठ दिन, दस दिन में आपका यह कंटिन्यूटी लगा रहना चाहिए। उसके बाद आपको मालूम चलेगा कि आपकी खांसी, गले की खराश और प्रॉब्लम ये सब निकल गई हैं।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। Thank you for watching gharelu aushdhi.